गाइस वेलकम बैक टो मैं चैनल अगेन और आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ एक ऐसी वीडियो जो की एक बहुत ही लैविश और रोयल वेडिंग का इंविटेशन थी फो मी और मैं उस शादी में as a guest गई थी और मैं शादी में लड़के वालों की तरफ से थी तो बारात मे कुछ नजारा है बारात का ये सारी लाइटे है चारो तरफ हम लोगों ने बहुत डांस किया विंटर बहुत थी ठंड बहुत लग रही थी और गल्स आपको पताए कि वार्म क्लोथ तो पहनते रहे हैं बढ़ हाँ हमने डांस करकर के गर्मी को गर्मी लेकर आया और सर्दी को भगाया यहां मैं अंदर पहली एंटरी ले चुक्यों कि अभी बारात को अंदर घुसने में तो बहुत टाइम लगता रिबन कटाई वगरा होती तो मैं घुसने क्यों कि मुझे बहुत प्यास लग रही थी तो घुसने ही मैंने ड्रिंक पिया यह बाद मैंने देखा यह रिवॉल्विंग सेल्फी पॉइंट तो मुझे रहा नहीं गया तो मैंने सोचा पहले चलो सेल्फी बना लेते हैं उसके बाद ही कुछ किया जाए तो उसके बाद मैं आई गर्मा गरम सूप काउंटर पे वहां पे मैंने कॉन का सूप लिया उसक बाद फिर स्नैक्स वाले भहिया आ गए उनसे हमने चिली पटैटो मंचूरियन जो भी स्नैक्स में था सब खाया मैं वेजिटेरियन हूँ तो मैंने वेजिटेरियन लिया और मेरी सिस्टर लोगों ने नॉन वेच लिया तो यह मैं आपको मश्रूम चिली मश्रूम दिखा चानीज आइटम था यहाँ पर तो हमने चानीज हम सभी का बहुत ही जैमाला देखी हमने और उसके बाद हमने सोचा वह हम भी क्यों पीछे रहे फोटो शूट में तो यहां मैं अपना भी फोटो शूट करा रही हूं ठंड भी बहुत जादा लग रही थी क्योंकि ड्रोन उड़ रहा था उसकी पंको के चलने से बहुत हवा हो रही थी तो फिर उसके बाद ठंड लगी तो हम देगा चलो बई एक एक कप कॉफी पिया जाए मुझे इस आदत है कि मैं एक्स्टर चॉकलेट डालती हूँ और किसको पसंद है एक्स्टर चॉकलेट डालके पौडर डालके कॉफी पीना उसके बाद फिर मैंने कुछ फोटो क्लिक्स कराई हूँ हूँ है आपके साथ शेयर कर रही हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना फिर फोटो क्लिक्स कराने के बाद बहुत तेज से भूख लगए फिर हमाएं में कोर्स की तरफ में कोर्स में भी हापे सारी वराइटी थी स्वीट डिश में यापे गाजर कालवा रबड़ी खीर वगरा सब कुछ था खाना खाके सब लोग अपने अपने घर को रवना हो गए थैंक्स पो वाचिंग